346 आप मेरे साथ गलत कर रहे हैं अर्थ। अब आगे, अर्थ ने गुस्से के साथ आही को बेड पर पटक दिया। वहीं आही अर्थ की ऐसी हरकत देख बहुत ही ज्यादा सहम गई और तुरंत बेड से पीछे की ओर सरकते हुए बोली, अर्थ आप होश में तो है, प्लीज संभालिए खुद को, इस वक्त आप कुछ भी गलत कर रहे हैं, प्लीज। अर्थ मुझसे दूर रहिए, मेरे पास भी मत आइएगा। अर्थ उसके करीब बढ़ा और उसके बाल को पीछे से कसकर पकड़ते हुए बोला, तुम्हें अभी भी लग रहा है कि तुमने कुछ गलत नहीं किया? इस पर आही ने हिम्मत करते हुए कहा, हाँ, क्योंकि अगर उन्हें मरने से मैं कुछ वक्त के लिए बचा पा रही हूँ तो इसमें कुछ गलत नहीं है। और जो कुछ भी हुआ वह सब कुछ अतीत में हुआ था। अब उन्हें अपनी गलती का बहुत पछतावा है और वह आपके साथ रहना चाहते हैं, तो इसमें कुछ गलत नहीं है। हालांकि आही को सच में इसमें कुछ गलत नहीं लग रहा था, क्योंकि उसे पता था पास्ट में ये सारी चीज़ हुई थी और अब वह आज में जी रही थी। और आज राजीव मल्होत्रा खुद के किए पर बहुत ही ज़्यादा पछता रहे थे और वह अर्थ से माफ़ी मांगने के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे। इसलिए आही चाहती थी कि कुछ वक्त के लिए अर्थ यह सब कुछ भूल जाए और राजीव मल्होत्रा को इस घर में आने दे, क्योंकि आही इतनी आसानी से राजीव मल्होत्रा को मरने नहीं दे सकती थी, जबकि उसे पता है कि अगर राजीव मल्होत्रा इस घर में अर्थ की आंखों के सामने रहे तो वह ठीक हो सकते थे। वहीं आही को अभी भी अपनी गलती न मानते देख अर्थ बहुत ही ज्यादा गुस्से से जल उठा और वह आही के बालों पर अपनी पकड़ कर दिया, जिससे आही की चीख उस कमरे में गूंज उठी। आही की आंखों से आंसू निकलने लगे। उसे लग रहा था जैसे अर्थ अपने गुस्से की आग में जलाकर राख कर देगा। वहीं अर्थ उसके बालों को कसकर पकड़ते हुए बोला, आही मैं उस शख्स से नफरत करता हूँ और अगर तुमने उसका साथ दिया तो मैं तुमसे भी नफरत करने लगूंगा। क्यों तुम मेरी नफरत की हकदार बनना चाहती हो? उसकी बात सुनकर आही आंसू बहाते हुए बोली, अर्थ मैं नहीं चाहती कि आप मुझसे नफरत करें और न ही मैं ये चाहती हूँ कि आप राजीव अंकल से नफरत करें। वह आपके डैड है और आप आज तक जिस बाप के प्यार के लिए तरसे हैं वह आपको वह प्यार देंगे। मैं मानती हूँ अतीत में उनसे बहुत बड़ी गलतियाँ हुई हैं जिनकी माफ़ी आज आप नहीं दे सकते और आप उन्हें माफ़ भी ना करिए, लेकिन आप उन्हें ऐसी सजा भी मत दीजिए प्लीज़। अर्थ एक बार मेरी बातें ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। ये कहते हुए आही ने धीरे से अर्थ के हाथ को पकड़ लिया। वही अर्थ एक टक आही की आंखों से आंसू गिरते हुए देख रहा था। कुछ देर तक ऐसे ही उसकी आंखों में देखते रहने के बाद अर्थ ने गुस्से से उसके बालों को छोड़ दिया और बेड से खड़े होते हुए बोला, आही तुम मुझसे अब बात मत करना और ना ही अब मैं तुम्हारी शक्ल देखना चाहता हूँ। ये कहकर अर्थ उधर से वॉशरूम की तरफ जाने लगा। वही आही यह सुनकर तुरंत अपना सर ना में हिलाते हुए बोली, नहीं आप प्लीज मुझसे गुस्सा मत होइए, अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर मैं किसके पास जाऊंगी, मेरा तो आपके अलावा कोई है भी नहीं। इसके जवाब में अर्थ नाराजगी और गुस्से के साथ बोला, मैं जब वॉशरूम से बाहर आऊँ तो तुम मेरी नज़रों से दूर हो जाना, क्योंकि इस वक्त अगर तुम मेरी नज़रों के सामने रही तो मैं खुद को तुमसे नफरत करने से रोक नहीं पाऊंगा। ये सुनते ही आही आवक रह गई। तो वही अर्थ वॉशरूम के अंदर चला गया। अर्थ के जाने के बाद आही रोते हुए खुद से बोली, अर्थ आपको हो क्या गया है? आखिर आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? क्या आपको मुझसे जरा भी प्यार नहीं है? क्यों आप राजीव अंकल से इतना नफरत करते हैं कि उनकी वजह से आप मेरे साथ इतना गलत कर रहे हैं? आखिर मैं कहाँ जाऊंगी आपके बगैर? अर्थ आप सही नहीं कर रहे हैं मेरे साथ। ये कहते हुए आही आंसू बहाए जा रही थी। करीब एक घंटे बाद वॉशरूम का डोर खुला। इस वक्त रूम में पूरा अंधेरा था। अर्थ बाथरूम में था और वह रूम में आकर अपनी सरसरी नज़र पूरे रूम की तरफ घुमाया। रूम में बिल्कुल शांति थी और उसने लाइट्स ऑन की। उसकी नज़र सीधे बेड पर गई। बेड पर कोई नहीं था, जिसे देखकर अर्थ के हाथों की मुट्ठियां कसकर बंद हो गई और वह सीधे क्लोजेट की तरफ बढ़ गया। कुछ देर बाद वह क्लोजेट से बाहर आया और सिगरेट निकालते हुए बालकनी में चला गया। वह बालकनी में खड़े होकर सिगरेट की काशी लेने लगा और एकटक अंधेरे को देखते हुए बोला, तुम्हें मजाक लगता है आही, लेकिन मेरे इमोशंस मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। मैं बहुत तड़पा हूँ एक बाप के प्यार के लिए और अब मुझे खैरात में उस बाप का प्यार नहीं चाहिए। अगर वह आज मरने की हालत में ना होता तो वह कभी मेरे पास ना आता और ना ही कभी उसे अपनी गलती का पछतावा होता। वह आज भी यश के साथ अपनी जिंदगी जी रहा होता। इसके लिए मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूंगा और तुमने उसका साथ दिया है, तुम्हें भी मैं इतनी आसानी से माफ़ नहीं कर सकता। तुम मेरी थी, तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए था। तुम्हें हर एक सही गलत में मेरे साथ खड़े होना चाहिए था, लेकिन तुमने उसे राजीव मल्होत्रा का साथ दिया। इसके लिए मैं तुमसे नफरत करना चाहता हूँ आही, लेकिन शायद मेरा प्यार मेरे नफरत से बहुत आगे है। इसलिए मैं नफरत तो तुमसे नहीं कर पाऊंगा पर तुम्हें माफ़ नहीं करूंगा। ये कहते हुए अर्थ गुस्से के साथ सिगरेट की काश लेने लगा। इधर दूसरी तरफ राठौर मेंशन के बाहर आधी रात में एक कार रुकी। आही कार से बाहर निकली। उसकी आंखें इस वक्त आंसुओं से भीगी हुई थी और उसने खुद को एक स्टॉल में लपेट रखा था। वह चुपचाप मेंशन के अंदर गई और उसने डोर बेल बजाई। रात काफ़ी हो चुकी थी, जिस वजह से किसी ने भी डोर नहीं खोला। आही ने वापस से डोर बेल बजाए और उसके कुछ देर बाद डोर खुला और सामने सिराज खड़ा था। सिराज इस वक्त नाइट आउटफिट में था और वह अपने आंखों से चश्मे को निकालते हुए जैसे ही सामने देखा उसकी आंखें हैरानी से फैल गई और वह हैरानी से बोला, आही बेटा, तुम यहाँ इतनी रात को? तभी आही जो कुछ सेकंड तक ऐसी खड़ी रही, वह झटके के साथ सिराज के सीने से लग गई और जोर जोर से इस वक्त रोने लगी। सिराज हक्का बक्का रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आही इतनी रात को उसके यहाँ क्या कर रही थी और वह इस तरह रो क्यों रही थी।
सिराज तुरंत आही को अंदर लेकर आया और उसके सर को सहलाते हुए बोला, बेटा क्या हुआ है तुम्हें? तुम इस तरह रो क्यों रही हो और आज तो शादी थी ना, तो फिर तुम यहाँ क्या कर रही हो? सब ठीक तो है ना? देखो तुम मुझे डरा रही हो, प्लीज साफ साफ बताओ आखिर क्या हुआ है। सिराज के सीने से लगी आही सिसकते हुए बोली, डैडी कुछ ठीक नहीं है, सब कुछ खराब हो गया है। ये सुनकर सिराज बेचैन हो उठा। उसे अपनी बेटी के आंसू देखे नहीं जा रहे थे। उसे आही के आंसू से तकलीफ हो रही थी। वह तुरंत आही को सोफे पर बिठाया और उसके हाथ को पकड़ते हुए बोला, आही बेटा प्लीज मुझे साफ साफ बताओ आखिर क्या बात है, तुम क्यों इस तरह रो रही हो? क्या किसी ने तुमसे कुछ कहा और क्या अर्थ तुम्हारे साथ आया है? कहाँ है अर्थ? ये कहते हुए सिराज गेट की तरफ देखने लगा। उसे लगा कि शायद अर्थ आही के साथ आया है, लेकिन तभी आही ने रोते हुए कहा, अर्थ मेरे साथ नहीं आए हैं और शायद वह अब मुझे देखना भी नहीं चाहते। मैं यहाँ अकेली आए हूँ। जैसे ही सिराज ने यह बात सुनी वह शॉक्ड हो गया और तुरंत बोला, तुम क्या कह रही हो? क्या अर्थ तुम्हारे साथ नहीं आया? इसका मतलब तुम्हारे और अर्थ के बीच कुछ ठीक नहीं है। क्या तुम दोनों के बीच कोई लड़ाई हुई है? उस पर आही वापस से उसके सीने से लग गई और सिसकते हुए बोली, डैडी अर्थ चाहते हैं कि मैं उनकी नज़रों से दूर हो जाऊं। वह मुझे देखना नहीं चाहते, इसलिए मैं आपके पास चली आए और अगर आपको भी मुझे यहाँ रखने में कोई प्रॉब्लम है तो साफ साफ बता दीजिए, मैं कहीं और चली जाऊंगी। ये सुनते ही सिराज कुछ देर के लिए चुप हो गया और वह ध्यान से आही को देखने लगा। उसे इतना तो पता चल गया था कि आही और अर्थ के बीच लड़ाई हुई थी। किस बात से लड़ाई हुई यह उसे जानना था, लेकिन आही की यह बात सुनकर सिराज को काफ़ी बुरा लगा। वह तुरंत आही के सर को प्यार से सहलाते हुए बोला, आही बेटा, ये तुम कैसी बात कर रही हो? तुम्हें पता है ना ये सब जमीन जायदाद तुम्हारा ही है, इस पर तुम्हारा इकलौता हक है। तुम यहाँ नहीं आओगी तो और कहाँ जाओगी? और मैं कौन होता हूँ इस घर की मालकिन को इस घर से निकलने वाला? तुम्हारा हक है इस घर पर, तुम जब तक चाहे यहाँ रह सकती हो। लेकिन पहले मुझे ये बताओ कि आखिर तुम्हारे और अर्थ के बीच ऐसा क्या हुआ जो तुम आधी रात को अकेले ऐसे यहाँ चली आए, और क्या अर्थ ने तुम्हें यहाँ आने दिया? मुझे अर्थ से ऐसी उम्मीद नहीं थी। कहने को वह कहता है कि वह तुम्हारी बहुत केयर करता है, लेकिन इतनी रात को मेरी बेटी को इस तरह अकेले आने दिया। ये कहते हुए सिराज के चेहरे पर गुस्सा आ गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि अर्थ इस तरह आही को अकेले आने देगा। वही आही सिराज की यह बात सुनकर अपने आंसुओं को साफ करते हुए गहरी सांस लेकर बोली, डैडी मुझे अभी पुरानी बातें नहीं करनी, मुझे अभी सिर्फ अपने रूम में जाना है। जो भी बात होगी मैं आपसे कल बता दूंगी। और एक बात, अगर कोई भी मेरे बारे में पूछे कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ तो आप ये कह देना कि मेरा यहाँ आने का बहुत मन था, इसलिए मैं यहाँ घूमने आई हूँ। मैं नहीं चाहती कि मेरे और अर्थ के बीच जो कुछ भी हुआ वह सभी को पता चले। प्लीज़ डैडी मेरी यह बात मान लीजिएगा। ये कहकर आही अपनी जगह से उठी और अपने रूम की तरफ जाने लगी।
वही सिराज आही की यह बात सुनकर परेशान हो गया और बोला, आही बेटा, लेकिन कम से कम मुझे ये तो बता दो कि आखिर तुम्हारे और अर्थ के बीच किस बात को लेकर लड़ाई हुई है, वरना मुझे बहुत टेंशन होगी तुम्हारी। ये सुनकर आही रुक गई और फिर सिराज की तरफ मोड़ते हुए बोली, डैडी बस आप इतना जान लीजिए कि मेरे और अर्थ के बीच लड़ाई किसी तीसरे इंसान की वजह से हुई है और अर्थ अपने गुस्से में इतनी ज़्यादा पागल हो गए हैं कि वह मुझे तकलीफ पहुंचाना चाहते हैं और वह नहीं चाहते कि मैं उनके आंखों के सामने भी रहूं, इसलिए उन्होंने कहा कि मैं उनकी आंखों से दूर हो जाऊं। ये सुनते ही सिराज हैरानी से बोले, तो क्या इसका मतलब अर्थ ने ये कहा तो तुम सीधे घर से बाहर निकाल कर सीधे यहाँ चली आई? ये सुनकर आही गुस्से से बोली, तो मैं और कहाँ जाती है डैडी? क्या आपको लगता है कि अर्थ की यह कहने के बावजूद भी मैं उनके घर में रहती? उसकी बात सुनकर सिराज परेशान आवाज में बोले, बेटा मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि तुम कहीं और जाओ, लेकिन अभी अर्थ गुस्से में था इसलिए उसने तुमसे ये कहा होगा कि तुम उसकी नज़रों से दूर हो जाओ। उसके कहने का यह मतलब नहीं होगा कि तुम उसके घर से ही निकल जाओ। अगर वह तुम्हें घर से निकलता तो वह साफ साफ कहता कि उसके घर से निकल जाओ, लेकिन तुम शायद गुस्से में ज़्यादा रिएक्ट कर गई। अपने डैडी को अर्थ की साइड लेते देखा ही जो ऑलरेडी गुस्से में थी और भी ज़्यादा भड़क गई और चिल्लाते हुए बोली, डैडी अगर आपको इतनी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं अभी के अभी आपके घर से चली जाती हूँ, लेकिन मेरी आंखों के सामने अब आप अर्थ की साइड मत लीजिए, क्योंकि इसमें सारी गलती अर्थ की है। अर्थ ने एक तरह से मुझे घर से बाहर निकाला है, इसलिए मैं नहीं जाऊंगी उनके घर, मेरे भी सेल्फ रिस्पेक्ट है और अब मैं आपसे बात भी नहीं करूंगी, और अगर आपको उनकी इतनी साइड लेनी है तो मैं जा रही हूँ। ये कहकर आही गुस्से से गेट की तरफ जाने लगी। वही सिराज ये देखकर तुरंत आही को रोकने लगे और बोले, आही बच्चा, अच्छा तुम शांत हो जाओ, मेरी गलती है, मुझे ये सब नहीं कहना चाहिए था। मुझे तुम पर यकीन है जरूर अर्थ की गलती है और मैं अर्थ से नाराज भी हूँ क्योंकि उसने इतनी रात को तुम्हें अकेले यहाँ तक आने दिया। बीच में तुम्हें कोई भी खतरा हो सकता था। वैसे भी उसके इतने दुश्मन बाहर घूमते रहते हैं, उसे इतना तुम्हारे साथ नहीं करना चाहिए था। प्लीज़ तुम जाओ, जाकर अपने कमरे में आराम करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आता हूँ। जरूर मेरी बेटी ने अभी तक कुछ खाया नहीं होगा। ये सुनकर आही फिर कुछ रिलैक्स हुई और गुस्से के साथ अपने कमरे में चली गई। वही सिराज उसे जाते देखा गहरी सांस लेकर बोले, मेरी बेटी अभी भी बहुत बचकानी हरकतें करती है, लेकिन अर्थ को इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए था। वह जब जानता है कि अभी भी आही में बचपना है फिर भी उसके साथ ऐसा कैसे कर सकता है। अगली सुबह जब अमीरा और अमारा को ये पता चलेगा कि उनके मॉम डैड में लड़ाई हुई और उनकी मॉम इस तरह घर छोड़कर चली गई, तो उन दोनों बच्चियों पर क्या बीतेगी। मुझे अर्थ से एक बार बात करनी होगी, वह इस तरह मेरी बेटी के साथ नहीं कर सकता। ये सोचते हुए सिराज किचन की तरफ चला गया। कुछ देर बाद आही के रूम में सिराज ने एंटर किया। इस वक्त सिराज के हाथों में बाउल थी और उसे बाउल में नूडल्स थे।
जिसे सिराज ने आही के लिए बनाया था। नूडल्स की खुशबू आते ही आही बेड से उठकर बैठ गई और धीरे से बोली, डैडी क्या आपने मेरे लिए नूडल्स बनाए हैं? इस पर सिराज मुस्कुराया और आही की तरफ बढ़ते हुए उसके तरफ नूडल्स किया और बोला, हाँ मुझे पता है नूडल्स तुम्हारा फेवरेट है, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए नूडल्स बनाए हैं। ये देखकर आई के चेहरे पर स्माइल आ गई। चाहे जितनी उसकी अर्थ के साथ लड़ाई हो जाए लेकिन वह खाने पीने से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती थी। वह नूडल्स देखते ही उसे जल्दी जल्दी करके खाने लगी। वही सिराज बस एक टक अपनी बेटी को देखते रहे। तभी फिर सिराज कुछ सोचते हुए बोले, आही बेटा मैं अर्थ से बात करने जा रहा हूँ, वह तुम्हारे साथ ऐसा नहीं कर सकता। जैसे ही आही ने यह बात सुनी उसके एक्सप्रेशन बदल गए और वह गुस्से से सिराज को देखते हुए बोली, डैडी मैंने आपसे मना किया था ना कि आप अभी किसी से कुछ बात नहीं करेंगे और अगर आपने अर्थ से मेरे बारे में कोई भी बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये सुनकर सिराज परेशान होते हुए बोले, बेटा तुम मेरी बात क्यों नहीं समझ रही हो? तुम अब अकेली नहीं हो, तुम्हारी दो बेटियां भी है उसे घर में। अगर तुम दोनों इसी तरह लड़ाई करोगे तो उन दोनों पर क्या असर होगा तुम दोनों की लड़ाई से? अमीरा और अमारा का ख्याल आते ही आही एकदम से खामोश हो गई और उसे अचानक से ध्यान आया कि वह अकेले ही यहाँ चली आई थी, जबकि उसकी दोनों बेटियां तो अभी भी उसी घर में अर्थ के पास थी। आही का दिमाग इतना ज़्यादा उस वक्त खराब हो गया था कि उसने गुस्से में किसी के बारे में नहीं सोचा और वह सीधे यहाँ चली आई थी। अब आही अमीरा और अमारा को लेकर सोच में पड़ गई। Three hundred forty seven romantic night. अब आगे सिराज की बात सुनकर आही सोच में पड़ गई। उसे समझ नहीं आया कि वह क्या करें। जब वह घर से बाहर निकल रही थी तो उसने अमीरा और अमारा के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया था क्योंकि उस वक्त वह गुस्से में थी। उसने गुस्से में आकर इतना बड़ा फैसला ले लिया था और अब उसे अमीरा और अमारा अपने पास चाहिए थे। हालांकि उसे इतना तो यकीन था कि अगर अमीरा और अमारा अर्थ के पास रहे तो अर्थ उन्हें किसी भी चीज़ की कमी नहीं होने देगा। लेकिन एक माँ होने के नाते आही अमीरा और अमारा को अपने पास रखना चाहती थी। आही को सोच में डूबे देख सिराज उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोले, आही बेटा देखो तुम अच्छे से सोच समझ लो, अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है। अगर तुम अभी भी घर वापस जाना चाहो तो जा सकती हो। इतना सुनते आही फिर से भड़क गई और बोली, डैड आखिर आप चाहते क्या हैं? एक बार आप कहते हैं कि यह मेरा घर है, मैं जितना मर्जी चाहे उतने दिन यहाँ रह सकती हूँ, फिर दूसरे पल आप ये कहते हैं कि मैं यहाँ से जा सकती हूँ। आखिर आप क्या सोच रहे हैं? सिराज ये सुनकर वापस से अपना सर ना में हिलने लगे। उनका यह मतलब नहीं था कि आही इस घर से निकल जाए या वह आही को अपने पास नहीं रखना चाहते, बल्कि वह तो अर्थ और उसके बीच कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं रखना चाहते थे और उन दोनों को एक देखना चाहते थे, इसलिए वह कोशिश कर रहे थे कि उसकी और अर्थ के बीच सब ठीक हो जाए। लेकिन आही को गुस्से होते देख आखिर में सिराज ने कुछ नहीं कहा और फिर उसकी साइड लेते हुए बोले, नहीं बेटा तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, तुम्हें यहाँ से कहीं जाने की जरूरत नहीं है। और जहाँ बात रही अमीरा और अमारा की तो उन्हें मैं कल सुबह लेने जाऊंगा।
और मुझे यकीन है मेरी दोनों नतीने जरूर यहाँ आएंगी। सिराज की बात सुनकर आही स्माइल करते हुए बोली, थैंक यू डैडी, मुझे आपसे यही चाहिए था। अब आप प्लीज़ कल अमीरा और अमारा को लेकर यहाँ आ जाएंगे। जिसके बाद सिराज अपनी जगह से उठाते हुए बोले, हम अब तुम सो जाओ, तुम काफ़ी थकी हुई लग रही हो। ये सुनकर आही ने अपना सर हिला दिया। सिराज वहां से बाहर निकल गया। सिराज के जाने के बाद आही ने नूडल्स खाया और फिर वह चुपचाप सो गई। वह काफ़ी ज़्यादा थकी हुई थी इन दोनों शादी को लेकर, इस वजह से उसे बेड पर लेते ही गहरी नींद आ गई। इधर दूसरी तरफ कुछ ही देर में धनराज पैलेस के बाहर कई सारी कार्स कतार में रुके और गार्ड ने आकर कार का गेट खोला, जिसमें से तेजस सुगंधा के हाथ को पकड़कर बाहर निकले। सुगंधा अपने लहंगे को संभाल रही थी और मुस्कुराते हुए पूरे पैलेस को देख रही थी। इस वक्त पूरे पैलेस को किसी दुल्हन की तरह सजाया गया था। चारों तरफ लाइटिंग की गई थी और उसके आते ही चारों तरफ फायरवर्क्स शुरू हो गए। ये देखकर सुगंधा हैरानी से बोली, ये सब किसने किया? तभी तेजस मुस्कुराते हुए बोला, मेरे अलावा और कौन कर सकता है? मुझे तुम्हारे चेहरे की यही मुस्कुराहट देखनी थी, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए ये सब कुछ करवाया। क्या तुम्हें पसंद आया? इसके जवाब में सुगंधा बड़ी सी स्माइल के साथ बोली, thank you so much Tejas, मुझे ये बहुत पसंद आया। सच में तुमने मुझे किसी रानी की तरह ट्रीट किया है और मैं प्रॉमिस करती हूँ, मैं भी तुम्हें बिल्कुल इसी तरह प्यार दूंगी। ये कहते हुए सुगंधा ने अपना सिर नीचे झुका दिया। इस पर तेजस ने उसके माथे पर किस किया और बोला, तुम्हें मेरे लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तुमने मुझसे शादी कर ली और मेरे घर में आ गई, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। ये कहते हुए तेजस ने सुगंधा के हाथ को पकड़ लिया। वहीं सुगंधा के चेहरे पर स्माइल आ गई। तभी समर्थ और क्रियांश भी कार से बाहर निकले। उन दोनों को देखकर सुगंधा ने जल्दी से तेजस के हाथ को छोड़ दिया। ये देखकर तेजस मुंह बनाते हुए बोला, ये कौन सी बात हुई, बच्चों को देखकर तुमने मेरा हाथ क्यों छोड़ा? इस पर सुगंधा शर्माते हुए बोली, तेजस ये तुम कैसी बात कर रहे हो, बच्चे हमें देखेंगे तो क्या सोचेंगे? इसके जवाब में तेजस ने वापस से सुगंधा के हाथ को पकड़ लिया और उसे अंदर ले जाते हुए बोला, बच्चे यही सोचेंगे कि दो कपल एक दूसरे का हाथ पकड़कर अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, तो तुम्हें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। ये सुनकर सुगंध का चेहरा और भी ज्यादा लाल हो गया। वहीं तेजस मुस्कुराते हुए पीछे मुड़ समर्थ और क्रियांश को देख बोले, बेटा तुम दोनों के अंदर चलो और जाकर आराम करो, तुम दोनों भी बहुत थक गए होंगे। उसके जवाब में क्रियांश ने अपना सर हिला दिया। वही समर्थ ने एक नज़र सुगंधा को देखा और फिर अंदर जाते हुए बोला, डैड आंटी आप दोनों भी जाकर रेस्ट करिए। उसकी बात सुनकर सुगंधा को बहुत अच्छा लगा और वह स्माइल करते हुए तेजस से बोली, तेजस अपने सुनना समर्थ ने मेरी केयर की। इसके जवाब में तेजस मुस्कुराते हुए बोला, मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि तुम्हारी अगर मुझसे शादी हो जाए उसके बाद समर्थ जरूर तुम्हें थोड़े दिन में अपना लेगा और उसने अपने तरफ से कोशिश शुरू कर दी है।
मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी हो तुम्हें अपना भी लेगा। फिर तेजस सुगंधा को लेकर अंदर गया। सुगंधा जब तेजस के कमरे में पहुंची तो कमरे का नज़ारा देखकर वह थोड़ी शौक हो गई और दूसरे पल उसका चेहरा शर्म से लाल हो गया। वह तुरंत तेजस के कमरे से बाहर जाने लगी, लेकिन तभी तेजस ने उसे कमर से पकड़ लिया और वापस उसी कमरे में जाते हुए बोला, अब तुम कहाँ जा रही हो? इस पर सुगंधा शर्माते हुए बोली, मैं गलत कमरे में चली आई, मुझे दूसरे कमरे में जाना चाहिए। तेजस उसकी बातों को समझते हुए मुस्कुराया और धीरे से बोला, मेरा कमरा ही तुम्हारा कमरा है, आज से तुम मेरे कमरे में ही रहोगी, इसलिए तुम्हें ज़्यादा शर्माने की ज़रूरत नहीं है। ये कहते हुए तेजस ने उस रूम का डोर लॉक कर दिया। रूम का डोर लॉक होते ही सुगंधा का चेहरा और भी ज़्यादा लाल हो गया और वह तुरंत तेजस से बोली, तेजस रूम बहुत अजीब लग रहा है, मुझे साथ में नहीं रहना, मुझे कोई दूसरा रूम दे दो। सुगंधा इसलिए ये कह रही थी क्योंकि इस वक्त उस रूम को सुहाग रात के की तरह डेको किया गया था और चारों तरफ फूलों से उस रूम को सजाया गया था। इस वक्त उस रूम में रहने से सुगंधा को अजीब सा लग रहा था। तेजस के साथ वह बहुत ही ज़्यादा एम्बेरस फील कर रही थी। वही तेजस उसके चेहरे के एक्सप्रेशन को नोटिस कर रहा था, जिस वजह से वह मुस्कुराते हुए बोला, तुम इतना शर्मा क्यों रही हो? इस पर सुगंधा उसे घूरते हुए बोली, तेजस तुम इतने ज़्यादा कैजुअल कैसे हो सकते हो? तुम्हें पता भी है ये सब क्या है? इसके जवाब में तेजस रूम के अंदर आया और वह चारों तरफ अपनी नज़रें घूमते हुए बोला, यह मेरा वह रूम है जिसे इस हालत में देखने के लिए मैंने बहुत इंतजार किया है। ये सुनते ही सुगंधा का चेहरा और भी ज़्यादा लाल हो गया और वह तुरंत चिढ़कर बोली, तेजस तुम इतने बेशर्म कैसे हो सकते हो? शादी से पहले तो तुम कितने शरीफ दिखते थे, लेकिन अब तुम कुछ ज़्यादा ही बेशर्म हो गए हो। ये सुनकर तेजस मुस्कुराते हुए बोला, मेरी सारी बेशर्मी तुमसे ही तो है और मैं बहुत खुश हूँ कि तुम मेरे साथ इस वक्त इस कंडीशन में इस रूम में खड़ी हो। ये सुनकर सुगंधा ने अपना सिर नीचे झुका लिया। तभी तेजस ने गहरी सांस लिया और फिर वह सुगंधा के पास आते हुए उसके हाथ को पकड़ लिया। सुगंधा अपना सर उठाए और तेजस को देखने लगी। तेजस मुस्कुराते हुए बोला, देखो सुगंधा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर तुम अभी यह सब कुछ नहीं चाहती तो तुम फिक्र मत करो, मैं बिना तुम्हारी इजाज़त के तुम्हें छूऊंगा भी नहीं। जैसे ही तेजस ने ये कहा, सुगंधा हैरान हो गई और हैरानी से बोली, तेजस क्या तुम सच कह रहे हो? इस पर तेजस मुस्कुराते हुए बोला, क्या तुम्हें मजाक लग रहा है या फिर तुम्हें कभी ऐसा लगा कि मैं तुम्हारे जिस्म से प्यार किया है ना कि तुम्हारी रूह से? हाँ, हमारा दो साल का रिलेशनशिप था, क्या उन दो सालों में मैं तुम्हारे हाथ के अलावा और तुम्हें कहीं और छुआ? ये सुनकर सुगंधा खामोश हो गई। हालांकि यह सच ही था, दो साल से वह तेजस के साथ रह रही थी, दो साल से तेजस के करीब तो सही, एक ही रूम में भी रहती थी, लेकिन कभी भी तेजस ने अपनी लिमिट क्रॉस नहीं की। तेजस अगर उसे छूता भी था तो सिर्फ उसके हाथ को पकड़ता था। इसके अलावा तेजस कभी उसे कहीं भी टच नहीं करता था। इसी वजह से सुगंधा को तेजस पर बहुत ज़्यादा यकीन था और उसका यकीन बढ़ता जाता था, क्योंकि तेजस उसकी नज़रों में एक जेंटलमैन था जो औरतों की रिस्पेक्ट करता था और बिना उसकी मर्जी के उसे नहीं छूता था। सुगंधा को सोच में डूबा देख तेजस उसे हिलाते हुए बोला, सुगंधा, तुम किन ख्यालों में खो गई? क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है? क्या तुम्हें सच में लगता है अगर तुमने मेरे साथ बेड शेयर की तो मैं कोई ऐसी वैसी हरकतें करूंगा? सुगंधा अपने सेंस में आए और वह जल्दी से अपना सीना में हिलाते हुए बोली, नहीं तेजस, मैं ऐसी बात नहीं सोच रही हूँ, बल्कि मैं तो ये सोच रही थी कि कहीं मैं ही अपने ऊपर से कंट्रोल ना खो दूं। जैसे ही सुगंधा ने ये कहा, तेजस की आंखें हैरानी से बड़ी हो गई और वह सुगंध को घूरते हुए बोला, सुगंधा, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? इस पर सुगंधा हंसने लग गई और धीरे से बोली, क्या मैं तुम्हारी तरह थोड़ी सी बेशर्म नहीं हो सकती? ये सुनते ही तेजस के चेहरे पर बड़ी सी स्माइल आ गई और वह सुगंधा को कमर से पकड़ते हुए बोला, ओह, तो तुम बेशर्म होने की कोशिश कर रही हो। इस पर सुगंधा शर्माते हुए बोली, नहीं, बल्कि मैं तो मजाक कर रही थी और जहां बात रही बेड शेयर करने की तो मैं इसके लिए रेडी हूँ, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा यकीन है। जब तुमने दो सालों में सिर्फ मेरा हाथ पकड़ने के अलावा और कुछ नहीं किया, तो जब तक मेरी मर्जी नहीं होगी तब तक तुम मुझे छुओगे भी नहीं, इतना तो मुझे यकीन है। तेजस सुगंधा की यह बात सुनकर मुस्कुराने लगा और फिर उसके हाथ को पकड़कर बेड के पास लाते हुए बोला, thank you Sugandha मुझ पर इतना यकीन करने के लिए, क्योंकि अगर आज तुम नहीं होती तो शायद ही मैं होता। इस पर सुगंधा बेड पर बैठ गई और गहरी सांस लेकर बोली, अब तुम पुरानी बातें मत सोचो, अब आज से हम अपनी नई शुरुआत करते हैं। आज से जिंदगी में सिर्फ मैं और तुम होंगे और हमारे दोनों बच्चे होंगे। इस पर तेजस मुस्कुराया और बोला, thank you Sugandha मेरे साथ साथ मेरे दोनों बच्चों को भी अपनाने के लिए। इस पर सुगंधा मुस्कुराने लगी और फिर तेजस अपनी जगह से उठाते हुए बोला, तुम पहले फ्रेश हो जाओ क्योंकि इन कपड़ों में तुम्हें नींद नहीं आएगी। उसके बाद मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आता हूँ। ये कहकर तेजस रूम से बाहर जाने लगा, लेकिन तभी सुगंध उसे रोकते हुए बोली, तेजस मुझे तुमसे कुछ कहना है। इस पर तेजस रुक गया और ना समझी में पीछे मुड़ बोला, हाँ सुगंधा बताओ क्या कहना है। इसके जवाब पर सुगंधा ने अपने पलके झुकाए और बोली, मेरे पास आओ। तेजस ना समझी में उसके करीब गया और फिर उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, हाँ सुगंधा बताओ क्या कहना है। इसके जवाब में सुगंधा अपनी जगह से उठी और वह अपने पंजों के बल उठते हुए तेजस के कॉलर को पकड़ ली। वहीं तेजस को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर सुगंध क्या करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन दूसरे पल वह कुछ समझ पाता उससे पहले सुगंधा ने तेजस के होठों पर अपने होंठ रख दिए और उसे किस करने लगी। वही तेजस की आंखें बिल्कुल बड़ी हो गई और वह शौक होकर सुगंधा को देखने लगा। सुगंधा को किस करना नहीं आता था, जिस वजह से वह सिर्फ तेजस के होठों को ही चूम रही थी।
वही तेजस कुछ सेकंड तक इसी तरह शौक खड़ा रहा और फिर जब उसे सुगंधा के काटने का एहसास हुआ तो वह अपने सेंस में वापस आया और उसने तुरंत सुगंधा को कमर से पकड़ लिया। सुगंध को अपने कमर पर पकड़ का एहसास हुआ तो वह अपने सेंस में वापस आए। वह इस वक्त इतनी ज़्यादा इमोशंस के साथ बह चुकी थी कि उसे खुद समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या कर रही थी। लेकिन वह जो भी कर रही थी, उसे उससे बहुत खुशी मिल रही थी और सुगंधा तेजस को किस करते हुए अपनी आंखें बंद कर ली। वहीं तेजस के चेहरे पर बड़ी सी स्माइल आ गई। उसके चेहरे से ही पता चल रहा था कि वह सुगंधा की इस एक्शन को देखकर कितना ज़्यादा खुश था। उसने तुरंत सुगंध को कमर से पकड़ लिया और उसे गहराई से किस करने लगा। इधर दूसरी तरफ हो कुछ ही देर में स्टीफन की कार उसके बंगले के बाहर आकर रुकी और जूली उस वक्त सो चुकी थी। स्टीफन उसे अपनी गोद में लेकर बाहर निकाला और उसे लेकर सीधे बंगले के अंदर बढ़ गया। बंगले में नौकर लगे हुए थे और स्टीफन नौकर को देखते हुए बोला, डिनर ऊपर रूम में भिजवा दो। नौकर ने अपना सिर हिला दिया और स्टीफन जूली को लेकर ऊपर रूम में बढ़ गया। उसने जूली को बेड पर सुलाया और जूली के चेहरे को प्यार से देखते हुए बोला, कितनी जल्दी ये लड़की सारे रास्ते मुझे परेशान किया और अब कितने सुकून से सो रही है। ये कहते हुए स्टीफन ने जूली के सर को चूम लिया और फिर उसे ब्लैंकेट से कर करके वहां से जाने लगा। लेकिन तभी जूली ने उसके हाथ को पकड़ लिया। ये देखकर स्टीफन को कुछ समझ नहीं आया और वह जैसे ही पीछे मुड़कर जूली को देखा तो उसकी आंखें छोटी हो गई और वह घूर कर जूली को देखते हुए बोला, इसका मतलब तुम सोने का नाटक कर रही थी। ये सुनते ही जूली जो कि सो नहीं रही थी बल्कि स्टीफन से सिर्फ सोने का नाटक कर रही थी और स्टीफन को परेशान कर रही थी क्योंकि उससे पहले भी उसने कार में स्टीफन को बहुत ज़्यादा तंग किया था और अभी भी स्टीफन उसकी हरकत को देखकर उसे घूर कर देखने लगा। तभी जूली मुस्कुराते हुए स्टीफन के हाथ को कसकर पड़ी और अपने करीब खींची। स्टीफन सीधे उसके ऊपर जाकर गिरा और फिर दूसरे ही पल जूली ने उसके होठों पर अपने होंठ रख दिया और स्टीफन की आंखें बड़ी हो गई। थ्री हंड्रेड फोर्टी एट बहकी रात और जूली स्टीफन की रोमांटिक नाइट। अब आगे तेजस बिल्कुल शौक था, उसे यकीन नहीं हो रहा था कि सुगंधा आगे बढ़ाकर उसे किस कर रही थी। वही सुगंधा अभी भी तेजस को चुपचाप बस किस किया ही जा रही थी। तभी तेजस ने अपने हाथों को आगे बढ़ाया और उसने सुगंधा के कमर को कसकर पकड़ लिया। दूसरे ही पल सुगंधा की आंखें बड़ी हो गई और उसे होश आया कि आखिर वह क्या कर रही थी। वह जैसे ही तेजस से दूर होने को हुई, तभी तेजस ने उसे वापस से अपने करीब कर लिया और अब तेजस उसे गहराई से किस करने लगा। सुगंधा के पास अब तेजस के किस में साथ देने के अलावा और कोई भी रास्ता नहीं बचा और वह बस अपनी आंखें बंद किए तेजस के किस में साथ देने लगी। वही तेजस उसे गहराई से किस करते हुए बैग के पास ले आया और उसे बैग पर गिरते हुए उसके ऊपर आ गया।
वहीं सुगंधा का चेहरा लाल हो गया और उसकी साँसें ऊपर नीचे होने लगी। वह अपनी घबराए नज़रों से तेजस को देखने लगी। हालाँकि वह अपने इमोशंस में इतना बह चुकी थी कि उसे खुद भी समझ नहीं आ रहा था कि उसने तेजस को आगे बढ़कर किस कर दिया था। लेकिन अब तेजस के आगे के एक्शन को देखकर वह बहुत ज़्यादा हड़बड़ा गई और धीरे से बोली, तेजस, ये तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? तभी तेजस उसके चेहरे के करीब चुका और बोला, जो तुमने करने की कोशिश की, अब मैं उसे तुम्हें वापस कर रहा हूँ। ये सुनकर सुगंध का चेहरा और भी ज़्यादा लाल हो गया। वह पिलो में अपना सर छुपाते हुए बोली, तेजस, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने तो बस तुम्हें अच्छा फील करने के लिए ये किया था। लेकिन तभी तेजस ने उसका सर पिलो से बाहर किया और उसके नाक पर किस करते हुए बोला, और अब मैं तुम्हें अच्छा फील करना चाहता हूँ। तुमने मेरे अंदर के सोए हुए अरमान जाग दिए। मैंने सोचा था कि मैं अभी तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, लेकिन तुमने आगे बढ़कर मुझे जब किस किया, उसकी वजह से अब मैं खुद को और नहीं रोक सकता। क्या तुम राजी हो? क्योंकि अब हमारी शादी हो गई है और तुम्हें मुझ पर यकीन करना चाहिए। मैं सारी जिंदगी तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हारा साथ दूंगा। मेरे ख्याल से अब हम एक दूसरे के करीब आ सकते हैं। उसकी यह बात सुनकर सुगंधा की आंखें बड़ी हो गई। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि तेजस इसी वक्त उसके करीब आना चाहता था। वह धीरे से तेजस को देखते हुए बोली, तेजस, मुझे लगता है कि यह भी सही वक्त नहीं है। इसके जवाब में तेजस फिर उसके करीब लेट गया और लाइट ऑफ करते हुए बोला, ऑल राइट, मुझे लगता है अभी भी तुम रेडी नहीं हो, इसलिए हम इसे बाद में करेंगे, लेकिन आज तुमने आगे बढ़कर मुझे किस किया उसके लिए थैंक यू, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा। सुगंधा को यकीन नहीं हो रहा था कि उसके एक किस तेजस इतना ज़्यादा खुश हो जाएगा और इतना बहक जाएगा कि वह उससे ऐसी बातें करेगा। सुगंधा ने शर्म से अपना चेहरा तेजस के सीने में छुपा लिया। वहीं तेजस मुस्कुराने लगा और उसके सर को सहलाते हुए बोला, तुम्हें शर्माने की जरूरत नहीं है, अब हम हस्बैंड वाइफ हैं और हमारे बीच ये सब कुछ चलता रहेगा। और हाँ, कोशिश करो कि जल्द से जल्द तुम मुझे अपना लो, क्योंकि मैं तुमसे ज़्यादा वक्त दूर नहीं रह सकता। तेजस की यह बात सुनकर सुगंधा का चेहरा और भी ज़्यादा लाल हो गया और उसने बस अपना सर धीरे से हाँ में हिला दिया। ये देखकर तेजस ने उसे कसकर अपनी बाहों में भर लिया और आखिर में सुगंधा जो सारा दिन की भाग दौड़ से इतनी ज़्यादा थकी हुई थी, वह कुछ ही देर में तेजस की बाहों में सो गई। वही तेजस भी अपनी आंखें बंद कर लिया। इधर दूसरी तरफ स्टीफन के बंगले में जूली ने जैसे ही स्टीफन को अपने ऊपर खींचा, स्टीफन के आंखें बड़ी हो गई है। वह जूली को घूरते हुए बोला, इसका मतलब तुम सो नहीं रही थी? इसके जवाब में जूली मुस्कुराते हुए बोली, नहीं, मैं तो सोने का नाटक कर रही थी। तभी स्टीफन उससे दूर होते हुए बोला, लेकिन इस तरह का नाटक क्यों कर रही थी तुम? इसके जवाब में जूली प्यार से बोली, क्योंकि मुझे तुम्हारी केयर देखनी थी। तुम जिस तरह मुझे अपनी बाहों में लिए अंदर आए और मुझे प्यार से बेड पर सुलाया, उसके बाद तुमने मुझे फोरहेड किस की, ये सब देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने ये नाटक सोचा कि आगे कंटिन्यू करूंगी।
लेकिन अभी देखा तुम मुझे छोड़कर जा रहे थे, इसलिए मैंने अपने नाटक को बीच में ही रोक दिया। ये सुनते स्टीफन उसे घूर कर देखना लगा। उसे पता नहीं था कि जिसने उसके साथ शादी की है वह इतनी बड़ी बेवकूफ़ और झल्ली निकलेगी। स्टीफन उसे घूरते हुए बोला, तुम ये बच्चे जैसे हरकतें करना कब बंद करोगी? इसके जवाब में जूली मुस्कुराते हुए बोली, इतनी जल्दी नहीं, अभी तुम्हारी शादी हुई है और अभी तुम्हारे बच्चे होने बाकी हैं। जब तक बच्चे नहीं हो जाते तब तक मैं अपनी हरकतें बंद नहीं करूंगी। ये सुनकर स्टीफन उसे घूर कर देखने लगा और फिर तभी जूली ने उसको कंधे से पकड़कर अपने करीब कर लिया और बोली, Stephen I love you. Stephen एकटक जूली की आंखों में देखने लगा। इस वक्त जूली की आंखों में उसे से प्यार दिखाई दे रहा था, जिसे देखते हुए आखिर में स्टीफन भी मुस्कुराया और बोला, I love you too Julie, और I am sorry, मैं सच में तुम्हें बहुत परेशान किया है और तो और मैंने तुम्हें इतना ज़्यादा वेट भी करवाया। ये सुनकर जूली मुस्कुराने लगी और बोली, तुम्हें सॉरी बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम अपनी एज को लेकर बहुत परेशान रहते थे। तुम्हें लगता था कि तुम मुझसे इतने बड़े हो और तुम मुझे डिजर्व नहीं करते, लेकिन प्यार में उम्र नहीं देखी जाती। ये बात अब मैं तुम्हारे साथ रहकर तुम्हें बताऊंगी। मैं तुम्हें बहुत प्यार दूंगी कि तुम भूल जाओगे कि हमारे बीच कभी उम्र को लेकर कोई बात भी हुई थी। ये सुनकर स्टीफन को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और वह जूली के माथे पर वापस से किस करते हुए बोला, तुम बहुत प्यारी हो, मैं खुद को लकी समझता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी में आई। ये सुनकर जूली मुस्कुराने लगी और बोली, और मैं भी खुद को बहुत लकी समझती हूँ जिससे कि तुम मेरे हस्बैंड बने, क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और पहली नज़र का प्यार ज़िंदगी भर चलता है और मैं तुम्हें ज़िंदगी भर इसी तरह प्यार करूँगी, बस तुम मेरा साथ मत छोड़ना। ये सुनकर स्टीफन मुस्कुराया और उसे लेकर बेड पर लेट गया। वहीं जूली ने अपना सर स्टीफन के सीने पर रख दिया और कुछ सोचते हुए बोली, स्टीफन हम अपनी सुहागरात कब मनाएंगे? जूली की यह बात सुनते ही स्टीफन की आंखें बड़ी हो गई और वह जूली को घूरते हुए बोला, तुम क्या कह रही हो? इस पर जूली मुंह बनाते हुए स्टीफन को देखी और बोली, मैं सच कह रही हूँ, तुम कब मेरे साथ इंटीमेट होगे? मैं कब से वेट कर रही हूँ उस पल का, मुझे लग रहा है कि तुम शायद सुहागरात भूल ही गए। ये सुनते ही स्टीफन एकदम से हड़बड़ा गया और वह जूली को खुद से दूर करते हुए बोला, जूली तुम अकेले सो जाओ, मुझे कुछ काम है तो मैं स्टडी रूम में जा रहा हूँ। ये कहकर स्टीफन उठकर वहां से जाने लगा। वही जूली ने स्टीफन को इस तरह शर्माते देखा तो वह जोर जोर से हंसने लगी। जूली के हंसने की आवाज़ सुनकर स्टीफन के कदम रुक गए और वह मुड़ते हुए जूली को घूर कर देखने लगा। जूली हंसते हुए बोली, ओ गॉड स्टीफन, तुम सुहागरात के नाम पर इतना ज़्यादा क्यों शर्मा रहे हो? यहाँ मैं इतनी एक्साइटेड हूँ और तुम हो कि इस तरह मुझे छोड़कर जा रहे हो। तुम कहीं नहीं जाओगे, चुपचाप मेरे पास आओ, हम अपनी सुहागरात मनाएंगे। ये कहते हुए जूली ने स्टीफन के हाथ को पकड़ा और उसे बेड पर खींच लिया। स्टीफन संभाल नहीं पाया और दूसरे ही पल वह बेड पर जा गिरा और फिर तभी जूली उसके ऊपर आते हुए बोली, स्टीफन तुम्हें इतना ज़्यादा शर्माने की ज़रूरत नहीं है, अब हम दोनों हस्बैंड वाइफ हैं और हमारा एक दूसरे पर पूरा हक बनता है। अब हम दोनों ही एक दूसरे के करीब रहेंगे। ये कहकर जूली स्टीफन के ऊपर आई है, उसके होठों अपने होंठ रख उसे किस करने लगी। वही स्टीफन सब चीज़ों के लिए रेडी नहीं था और वह बस हैरानी से जूली को देख रहा था। हालांकि स्टीफन अपनी उम्र को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस रहता था, क्योंकि उसके ख्याल से जूली से बहुत छोटी थी और वह उसके साथ कुछ भी गलत नहीं कर सकता था। लेकिन जूली की ऐसी हरकतें देखकर स्टीफन को खुद समझ नहीं आ रहा था कि वह किस तरह रिएक्ट करें। जूली उसके सामने इतनी बोल्ड थी कि वह उसके सामने बेचारा बन जाता था। वही जूली इस वक्त उस पर हावी हो रही थी और वह उसे किस करते हुए उसके शर्ट के बटन खोल रही थी। ये देखकर स्टीफन ने तुरंत जूली के हाथ को पकड़ लिया और बोला, जूली यह सही नहीं है। ये सुनकर जूली अपनी आंखें छोटी करते हुए बोली, लेकिन इसमें गलत क्या है? तुम मेरे हस्बैंड हो और कायदे से आज हमारी सुहागरात है, फिर तुम मुझे रोक क्यों रहे हो? इसके जवाब में स्टीफन अपनी नज़रें नीचे करते हुए बोला, जूली मुझे बहुत शर्म आ रही है तुम्हारे साथ यह सब करने में। जैसे ही जूली ने ये सुना उसका मुंह बन गया और वह चिढ़ते हुए बोली, अगर मेरे साथ शर्म आ रही है तो क्या तुम किसी और के साथ करोगे तो शर्म नहीं आएगी? ये सुनते ही स्टीफन ने तुरंत अपना सर ना में हिलाते हुए बोला, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि मुझे सभी से शर्म आएगी। ये सुनकर जूली उसके कॉलर को कसकर पढ़ते हुए बोली, लेकिन तुम्हें सभी के साथ कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि सभी के बराबर मैं ही अकेली काफ़ी हूँ, इसलिए अब चुपचाप शर्मा नहीं और मेरा साथ दो। ये कहते हुए जूली गुस्से से स्टीफन को घूरने लगी। वही स्टीफन जूली की हरकत को देखकर बहुत ही ज़्यादा हड़बड़ा गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह इस वक्त जूली का साथ दे या ना दे, क्योंकि जूली उसे अभी बहुत छोटी लग रही थी और वह जूली के साथ अभी यह सब कुछ सोच भी नहीं सकता था। लेकिन जूली जिस तरह उसे टच कर रही थी, उससे उसके अंदर के अरमान जाग रहे थे और वह कुछ ही देर तक खुद को कंट्रोल कर पाया और फिर दूसरे ही पल वह जूली के किस में पूरी तरह डूब गया। वहीं जूली ने जब स्टीफन को किस बैक करते देखा तो उसके चेहरे पर भी बड़ी सी स्माइल आ गई और उसने स्टीफन के शर्ट को उतार कर बेड से नीचे फेंक दिया। अब वह स्टीफन को गहराई से किस करने लगी। वही स्टीफन भी जूली को अब प्रेशर के साथ किस करने लगा। उन दोनों की किस की आवाज़ें पूरे रूम में गूंज रही थी और फिर देखते देखते वह दोनों एक दूसरे में पूरी तरह खो गए। अगली सुबह डार्क हेवन में सुबह जब अमीरा और अमारा दोनों की आंख एक साथ खुली तो वह दोनों खुद को अपने रूम में पाए। अपने रूम में खुद को देखकर अमीरा और अमारा दोनों का मुंह बन गया और वह दोनों एक दूसरे को पाउट करके देखने लगी। तभी अमीरा बोली, पर रात को तो हम मम्मा डैडी के रूम में सो रहे थे ना, फिर हमें यहाँ कौन लेकर आया? इसके जवाब में अमारा भी आउट करते हुए बोली, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे मम्मा डैडी के साथ सोना था। जिसके बाद फिर अमारा अपनी जगह से उठाते हुए बोली, दी चलो हम अभी मामा और डैडी से इसके लिए शिकायत करेंगे। उसने अमीरा के हाथ को पकड़ा और उसे जबरदस्ती लेकर रूम से बाहर जाने लगी।
वहीं अमारा भी अपनी छोटी बहन की बातों को मानते हुए उसके साथ रूम से बाहर निकल गई। वह दोनों जब अर्थ के रूम में आई तो वहां अर्थ के रूम में कोई भी नहीं था। बैग को खाली देख और वॉशरूम को खाली देख अमीरा और अमारा दोनों ने ही पाउट कर लिया और अमीरा धीरे से बोली, मम्मा डैडी कहाँ चले गए, वो रूम में नहीं है। इसके जवाब में अमारा वापस से बोली, शायद मम्मा डैडी नीचे हॉल में होंगे, हम हॉल में चलते हैं। ये कहकर फिर वह दोनों नीचे हॉल में चली गई, लेकिन जब वह हॉल में आई तो वहां इस वक्त मिष्टी, सांची, धनुष और साहिल के साथ मिहिर मौजूद था। अर्थ उन दोनों को कहीं नहीं दिखा। अर्थ को वहां न पाकर अमीरा और अमारा दोनों का चेहरा उदास हो गया। जब मिष्टी, सांची, धनुष उन सभी की नज़र अमीरा और अमारा पर गई तो उन सभी के चेहरे के एक्सप्रेशन बदल गए और वह सभी एक दूसरे का मुंह देखने लगे। शायद उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वह इस वक्त अमीरा और अमारा से क्या कहें। तभी सांची ने धीरे से धनुष, मिष्टी और साहिल से कहा, आही तो रात को ही घर छोड़कर यहाँ से चली गई, अब हम बच्चों को क्या जवाब देंगे? इसके जवाब में धनुष ने कहा, मैंने भाई से पहले ही मना किया था कि वह इस तरह लिटिल के साथ लड़ाई ना करें, लेकिन भाई है कि मानते ही नहीं है। अब उनकी वजह से लिटिल घर छोड़कर चली गई। मुझे तो उसकी बहुत टेंशन हो रही है। अगर वह राठौर मेंशन ना जाती तो अब तक हम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके होते। वह तो शुक्र है सिराज अंकल का कि उन्होंने सुबह कॉल कर यहाँ पर हम सभी को इन्फॉर्म कर दिया कि आही राठौर मेंशन आई हुई है, वरना पता नहीं हम उसे कहाँ ढूंढते हैं। धनुष की यह बात सुनकर मिष्टी भी अपना सर हिलाते हुए बोली, हाँ धनुष तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मुझे नहीं लगता कि भाई और आही को इस तरह लड़ाई करनी चाहिए। उनकी लड़ाई में अब ये दोनों बच्चे सफ़र करेंगे। बेचारी अमीरा और अमारा, जब उन्हें पता चलेगा कि उनके मॉम डैड में इस तरह लड़ाई हुई कि उनकी मम्मी घर छोड़कर चली गई, तब उन पर क्या बीतेगी, वह क्या सोचेगी। इस पर साहिल ने भी गहरी सांस लेते हुए कहा, मुझे लगता है ये मैटर काफ़ी सीरियस हो गया है और इसमें हम सभी को अच्छे तरीके से ध्यान देना चाहिए, वरना अर्थ और आही के बीच लड़ाई बढ़ जाएगी, क्योंकि वह दोनों ही एक दूसरे से कम नहीं है। उन दोनों के बीच का एटीट्यूड ही, आही जल्दी अर्थ के आगे नहीं झुकेगी और अर्थ भी जल्दी आही के आगे नहीं झुकता। इन सभी में उसके दोनों बच्चे सफ़र करेंगे, इसलिए मुझे लगता है कि हमें सबसे पहले आही को समझना चाहिए, उसके बाद मैं अर्थ को समझाऊंगा। I am sure वह मेरी बात समझेगा। साहिल की इस बात से सभी एग्री हुए और अपना सर हिला दिए। तभी अमारा उन सभी से बोली, मम्मा और डैडी कहाँ हैं? अमारा की आवाज़ से सभी उस तरफ देखने लगे। उन सभी को समझ नहीं आया कि वह अमारा के सवालों का क्या जवाब दे। तभी अमीरा भी आगे आए और बोली, हाँ मेरे मम्मा डैडी रूम में भी नहीं है और यहाँ भी नहीं है, वो दोनों कहाँ चले गए? हमें उनसे मिलना है। अमीरा के सवालों को सुनकर भी सभी चुप हो गए और फिर अभी कोई वहाँ कुछ कहता तभी पीछे से एक आवाज़ आई, आपके डैडी यहाँ है प्रिंसेस।
उसे आवाज़ को सुनते ही अमीरा और अमारा तुरंत पीछे मुड़कर देखने लगी, तो वही बाकी सब भी गेट की तरफ देखने लगे। च थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन आही अर्थ की दवा है। अब आगे अर्थ की आवाज़ सुनकर सभी गेट की तरफ देखने लगे, जहां पर इस वक्त अर्थ अपने पैंट के दोनों पॉकेट में हाथ डाले खामोशी के साथ खड़ा था। अर्थ को देखते ही अमीरा अमारा तुरंत भागते हुए अर्थ के पास गई और उसके पैरों से लिपट गई। अर्थ में उन दोनों के सर को चुमा और उन्हें अपनी गोद में उठा लिया। तभी अमारा अर्थ की गोद में आते हुए बोली, डैडी, मामा कहाँ है और आप दोनों ने हमें हमारे रूम में क्यों सुलाया था? हम दोनों तो आपके रूम में सो रहे थे ना। उसके सवाल को सुनकर अर्थ खामोश रहा। तभी अमीरा ने भी सवाल किया, हाँ डैडी, मम्मा हमें तही नहीं मिल रही है और आप भी अभी तक हमें नहीं मिल रहे थे। मम्मा तहाँ चली गई और आप दोनों ने हमें खुद से अलग क्यों सुलाया था? अर्थ अमीरा के सवाल से भी खामोश रहा। वहीं मौजूद धनुष, सांची, मिष्टी और साहिल अर्थ को बस देखे जा रहे थे। इस वक्त वह भी उसके जवाब का इंतजार कर रहे थे। वह भी जानना चाहते थे कि अर्थ आखिर उन सभी की बातों का क्या जवाब देने वाला था। तभी सांची ने धीरे से साहिल, मिष्टी और धनुष से कहा, मुझे लगता है कि अर्थ जीजू अमीरा और अमारा के लिए आही को बुलाने जाएंगे और इन्हीं दोनों की वजह से उनके बीच सब कुछ ठीक होगा। ये सुनकर धनुष ध्यान से अर्थ को देखते हुए बोला, सांची तुम्हें जैसा लग रहा है, I don't think कि वैसा होगा, क्योंकि भाई के चेहरे पर कोई भी एक्सप्रेशन मुझे नहीं दिख रहे हैं। उन्हें देखकर लग रहा है कि वह शायद ही अमीरा या अमारा की बातों को मानकर कुछ करने वाले हैं। ये सुनकर सभी अब अर्थ को देखने लगे हैं। वही अर्थ अमीरा और अमारा की बातों का जवाब देते हुए बोला, तुम्हारी मॉम किसी इम्पोर्टेंट काम के लिए बाहर गई हुई है। अब कुछ दिनों तक आपको आपकी मोम के बिना ही रहना होगा। जैसे ही अमीरा और अमारा ने ये सुना कि आही कुछ टाइम के लिए बाहर गई है और उन दोनों को आही के बिना कुछ वक्त तक रहना होगा, उन दोनों का चेहरा उतर गया और उन दोनों की आंखों में तुरंत आंसू भर आए। अर्थ ये देखकर उनके आंसुओं को साफ करते हुए बोला, बस कुछ वक्त की बात है, उसके बाद आपकी मॉम आ जाएंगी, आप दोनों इस तरह रो मत। लेकिन अर्थ के इन सब बातों का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि अमीरा और अमारा ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया था। पूरा घर उनके रोने से भर चुका था। वही सांची, मिष्टी, साहिल और धनुष ने अमीरा अमारा के रोने की आवाज़ सुनकर अपना सर हिला दिए। फिर सांची तुरंत आगे आते हुए बोली, जीजू लाइए, अमीरा और अमारा को मुझे दीजिए, मैं इन दोनों को शांत करा देती हूँ। इसके जवाब में अर्थ ने सांची को घूरा और बोला, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी बेटियों को हैंडल करना जानता हूँ। ये सुनकर सांची खामोश हो गई। उसे पता था कि अर्थ अमीरा और अमारा को उसे नहीं देगा। अब आही जो कि घर छोड़कर चली गई है, तब तो वह और भी ज्यादा अमीरा और अमारा को किसी के पास नहीं छोड़ेगा।
वही बाकी सब बिल्कुल खामोश खड़े रहे और अमीरा अमारा को रोते हुए देख रहे थे। तभी अमारा रोते हुए बोली, मम्मा बुली है, मम्मा हम दोनों को हमेशा अकेला छोड़कर चली जाती हैं, हम मम्मा से बात नहीं करेंगे। जैसे ही सभी ने अमारा की यह बात सुनी, सभी शौक हो गए। तो वही अर्थ के चेहरे के एक्सप्रेशन बदल गए। तभी सांची हल्के गुस्से में बोली, अर्थ जीजू, आप दोनों की लड़ाई की वजह से देख लीजिए अमीरा अमारा के माइंडसेट पर क्या असर हो रहा है। अमारा को लग रहा है कि आही ने जानबूझकर उन दोनों को यहाँ छोड़ा है और वह जानबूझकर यहाँ से चली गई है। अब आप क्या जवाब देंगे इन सब का? इस पर अर्थ खामोशी से बस अमीरा और अमारा को घूरता रहा। तभी अमीरा भी रोते हुए बोली, हाँ मम्मा को ऐसा नहीं करना चाहिए था, मम्मा को हम दोनों को अपने साथ लेकर जाना चाहिए था। वह जानती है कि हम दोनों उनके बगैर या फिर डैडी के बगैर नहीं रह पाते, फिर वह हम दोनों को साथ लेकर क्यों नहीं गई और ना ही हम दोनों से उन्होंने कुछ भी बताया। ये कहते हुए वह दोनों एक बार फिर से रोने लगी। वही अर्थ उन दोनों को इस तरह रोते देख अपने हाथों की मुठ्ठियां बंद किया और उन दोनों के सर को अपने सीने से लगाते हुए बोला, प्रिंसेस आप दोनों पहले शांत हो जाओ, आप दोनों इस तरह नहीं रो सकते। मैंने कहा ना वह कुछ दिन में वापस आ जाएगी, फिर आप दोनों को जितनी बातें करनी होगी आप दोनों कर लेना, लेकिन अभी प्लीज इस तरह मत रो, शांत हो जाओ। ये कहते हुए अर्थ उन दोनों के सर को सहलाता जा रहा था, लेकिन आही के बिना अमीरा और अमारा का रो रो कर बुरा हाल था। भले ही अमीरा और अमारा अर्थ के ज़्यादा क्लोज थी, लेकिन वह दोनों बिना आही के भी नहीं रह पाती थी। आखिर वह दोनों बेटियां थी और अमारा सबसे ज़्यादा आही के ही करीब थी, और जब जब आही उससे दूर जाती थी, अमारा का रो रो कर बुरा हाल हो जाता था। वह दोनों ही आही के बगैर नहीं रह पाती थी। जितनी ज़रूरत उन्हें अर्थ की थी, उतनी ही ज़रूरत उन्हें आही की भी होती थी, इसलिए वह दोनों अब आही के बगैर इस तरह बिहेव कर रही थी। वहीं बाकी सब भी अमीरा और अमारा को इस तरह रोते देख बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। तभी धनुष आगे आते हुए बोला, भाई मुझे लगता है आपको अभी के अभी लिटिल को लेने के लिए राठौर मेंशन जाना चाहिए। जैसे ही धनुष ने ये कहा, अर्थ गुस्से से धनुष को देखने लगा। अर्थ की गुस्से भरी नजरें देखकर भी धनुष को कोई असर नहीं हुआ और वह वापस से बोला, भाई अभी गुस्सा करने का वक्त नहीं है, आप देख रहे हैं ना अमीरा और अमारा किस तरह रो रही है लिटिल के बगैर, इसलिए प्लीज जाए और अमीरा अमारा के लिए आही को लेकर आइए, बिना आही के ये दोनों नहीं रह पाएंगे, प्लीज बात समझने की कोशिश कीजिए। इस पर अर्थ अपने दांत पीसते हुए बोला, वह खुद से घर छोड़कर गई है, मैंने उसे घर से नहीं निकाला। ये सुनकर सभी चुप हो गए, लेकिन तभी सांची गुस्से से बोली, लेकिन अर्थ जीजू उसकी वजह आप ही हैं। हम हम सब ने देखा है आप किस तरह मेरी आही के साथ लड़ाई कर रहे थे, उस पर किस तरह गुस्सा कर रहे थे। वह आपसे कितनी छोटी है और वह इतनी भी समझदार नहीं है कि वह आपके गुस्से को झेल सके। आप उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे थे, इसकी वजह से ही वह इस घर को छोड़कर गई है और मुझे लगता है आपको उसे मनाने के लिए अभी के अभी जाना चाहिए।
सांची की बात सुनकर अर्थ उसे घूर कर देखने लगा। तभी मिस्टी भी आगे आते हुए बोली, हाँ भाई, सांची और धनुष बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आही अभी थोड़ी एमेच्योर है और आप इस तरह उसके साथ लड़ाई करेंगे तो जाहिर तौर पर वह गुस्से में यही सारे कदम उठाएंगी और आप दोनों को भूलना नहीं चाहिए। आप दोनों अब अकेले नहीं हैं, आप दोनों के पास आपकी दो दो बेटियां हैं जिन्हें आपको ख्याल रखना है, और इस तरह उन दोनों को रुलाकर मुझे नहीं लगता कुछ ठीक किया है आपने। और आप तो समझदार हैं, मुझे नहीं लगता कि आप आही को इतने दिनों तक अकेला छोड़ेंगे। प्लीज़ भाई जाए और आही को लेकर आइए। मिस्टी को भी अर्थ बस बिना एक्सप्रेशन घूरता रहा। वही अमीरा और अमारा अभी भी रोए जा रही थी। तभी साहिल उन सभी की बातें सुनकर गहरी सांस लेकर बोला, मुझे लगता है अभी अर्थ को थोड़ा वक्त देना चाहिए। ये सुनते ही मिष्टी गुस्से से बोली, साहिल आप चुप रहिए तो ज़्यादा अच्छा होगा। आपकी वजह से ही कल मैं अर्थ भाई से कुछ कह नहीं पाई थी, क्योंकि आपने कहा था कि आप अर्थ भाई से बात करेंगे, लेकिन आपने कुछ भी नहीं किया। मुझे सब पता है आप दोनों एक ही तरह के हो। अगर आपका बस चले तो आप भी मुझे छोड़ दे और आराम से रहे। जैसे ही मिष्टी ने ये कहा, साहिल उसे घूर कर देखते हुए बोला, मिष्टी तुम इन सब के बीच में मुझसे क्यों लड़ाई कर रही हो? आखिर मैंने क्या किया तुम्हारे साथ? इस पर मिष्टी चिढ़कर बोली, इससे पहले आपने बहुत कुछ किया था मेरे साथ। मैं आपसे कितने वक्त तक नाराज थी, वह तो भला हुआ ही का कि उसकी वजह से मैं आपसे बात करने लगी, वरना आप तो मुझे भूल ही जाए। ये सुनते ही साहिल का मुंह बन गया और वह अर्थ को घूरते हुए बोला, तुम्हारी वजह से मेरी बीवी मुझसे लड़ाई कर रही है अब, और क्या क्या दिन दिखाओगे तुम? जाओ जाकर अपनी बीवी को मानो, वरना मेरी वाली मुझसे नाराज हो जाएगी। ये सुनकर अर्थ साहिल को घूरते हुए बोला, जस्ट शट अप, तुम अपनी फैमिली को संभालना सीखो। अगर इस बार तुम दोनों के बीच कोई भी लड़ाई हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अर्थ की यह बात सुनते ही साहिल का मुंह बन गया और वह चिढ़कर बोला, तुम अपनी लड़ाई सुलझा नहीं पा रहे हो और मेरी बीवी के बारे में इस तरह बोल रहे हो। जाओ पहले आही को मना कर लेकर आओ, देख रहे हो तुम्हारी दोनों बेटियां किस तरह रो रही हैं। इस पर अर्थ ने फिर अमारा और अमीरा को देखा जो अभी भी रोए जा रही थी। उन दोनों को रोते देख अर्थ ने गहरी सांस लिया और फिर उन दोनों को लेकर सीधे रूम की तरफ बढ़ गया। इधर अर्थ के जाते ही सांची चिढ़कर बोली, आखिर अर्थ जीजू खुद को समझते क्या है? उनके अंदर इतना एटीट्यूड क्यों है, जबकि आही उनसे इतना प्यार करती है और उन्हें इतनी प्यारी प्यारी बेटियां दी है, फिर भी अर्थ जीजू अपने ही घमंड में रहते हैं। सांची की यह बात सुनकर धनुष उसे घूरते हुए बोला, सांची तुम्हें नहीं पता मेरे भाई ने कितना कुछ सहा है बचपन से लेकर आज तक। उनके अंदर किसी बात का घमंड नहीं है, बल्कि वो बहुत ही ज़्यादा इंट्रोवर्ट है।
वह लोगों से मिलने जुलने में बहुत कतराते हैं, उन्हें इस तरह से सोशल फोबिया है, लेकिन जब से आही उनकी लाइफ में आई तो उन्होंने लोगों से मिलना जुलना शुरू किया। उनकी ज़िंदगी में एक नई होप आही बनकर आई, इसलिए आही के ऊपर कोई भी बात होती है तो वह बहुत ज़्यादा पैनिक कर जाते हैं और उन्हें पसंद नहीं कि आही उनके अलावा ज़्यादा किसी और पर ध्यान दें। इस वक्त आही शायद ऐसी ही कोई बात पर भाई से लड़ रही होगी जो भाई को पसंद नहीं आ रहा होगा, इसलिए भाई इस तरह कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि हमें अभी इसके बारे में कुछ भी कहना चाहिए। धनुष की बात सुनकर फिर सभी खामोश हो गए। इधर दूसरी तरफ धनराज पैलेस में सुबह का वक्त था और इस वक्त सुगंधा मंदिर में आरती कर रही थी। सुगंधा इस वक्त अकेली ही खड़ी आरती कर रही थी, लेकिन तभी पीछे तेजस आए और वह भी सुगंधा के साथ आरती करने लगे। कुछ देर में आरती खत्म हुई। सुगंधा ने तेजस को आरती दिया और मुस्कुराते हुए बोली, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज आपकी डील फाइनल हो जाए। ये सुनकर तेजस मुस्कुराए और बोले, सुबह सुबह तुम्हारा चेहरा देखा है, जरूर मेरे साथ आज सब अच्छा होगा। इस पर सुगंधा मुस्कुराने लगी और फिर सुगंधा किचन की तरफ बढ़ते हुए बोली, क्या दोनों बच्चे अभी तक सो रहे हैं? इसके जवाब में तेजस ने समर्थ और क्रियांश के रूम के तरफ देखा और बोला, हाँ शायद वह अभी तक जगह नहीं है, मैं एक बार उन्हें देखकर आता हूँ। ये सुनकर सुगंधा ने अपना सर हिला दिया और वह बोली, हाँ ठीक है, आप उन्हें जाकर जग दीजिए, तब तक मैं आज उन दोनों के मनपसंद ब्रेकफास्ट बनाती हूँ। ये सुनकर तेजस मुस्कुराए और फिर बोल, कभी मेरे मनपसंद चीज़ भी बना दिया करो। ये सुनकर सुगंधा तेजस को घूरते हुए बोली, तेजस आप ऐसा कह भी कैसे सकते हैं कि मैं कभी आपके मनपसंद की चीज़ नहीं बनाई, बल्कि मैं तो आपके लिए वह हर चीज़ बनाई है जो जो आपको पसंद थी। इस पर तेजस मुस्कुराते हुए बोला, मैं तो मजाक कर रहा था, मैं अभी उन्हें जगा कर लाता हूँ। ये कहकर तेजस समर्थ के रूम की तरफ सबसे पहले बढ़ गए। वह जब समर्थ के रूम में पहुंचे तो उस वक्त समर्थ अपने स्टडी टेबल के पास था और वह अपनी नोटबुक अपने बैग में रख रहा था। समर्थ को रेडी हुए देख तेजस मुस्कुराते हुए बोले, गुड मॉर्निंग बेटा, क्या तुम स्कूल के लिए रेडी हो गए हो? समर्थ ने मुड़कर तेजस को देखा और फिर मुस्कुराते हुए बोला, गुड मॉर्निंग डैड, हाँ मैं स्कूल के लिए रेडी हो गया हूँ। इस पर तेजस ने उसके सर को सहलाते हुए कहा, अच्छी बात है, चलो आज सुगंधा ने तुम्हारे मनपसंद ब्रेकफास्ट बनाया है, उसे करके फिर आराम से स्कूल जाओ। ये सुनकर समर्थ के चेहरे की स्माइल गायब हो गई और वह कुछ देर के लिए इस तरह खामोश खड़ा रहा। उसे इस तरह चुप देख तेजस ना समझी में बोला, क्या हुआ समर्थ बेटा, तुम ठीक तो हो ना, क्या तुम कुछ सोच रहे हो? तभी समर्थ ने कुछ सोचते हुए कहा, डैड क्या मैं दिल्ली जा सकता हूँ? जैसे ही समर्थ ने दिल्ली का जिक्र किया, तेजस के चेहरे की स्माइल गायब हो गई और तेजस दूसरे ही पल गुस्से से बोला, समर्थ तुम क्या कह रहे हो, मैं तुम्हें दिल्ली कभी नहीं जाने दूंगा। इस पर समर्थ ने अपना सर नीचे झुकते हुए बोला, डैड मुझे एक बार दिल्ली जाना है और मुझे धनराज पैलेस भी जाना है। इसके जवाब में तेजस मना करते हुए बोला, नहीं मैं तुम्हें वीना के साय से भी दूर रखूंगा, मैं तुम्हें उसके आसपास भी नहीं जाने दूंगा।
मुझे उस औरत का कोई भरोसा नहीं है, वह औरत तुम्हें मेरे खिलाफ कर सकती है और तुम्हें भड़का सकती है। अब तो मेरी शादी सुगंधा से हो गई है, फिर तो वह तुम्हें अपने तरफ करने की कोशिश करेगी। वैसे भी अभी हमारे बीच केस चल रहा है, मैं तुम्हारी कस्टडी पाने के लिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ। जब तक मैं ये केस जीत नहीं जाता तब तक मैं तुम्हें दिल्ली हरगिज नहीं जाने दूंगा। ये कहकर तेजस गुस्से से वहां से बाहर निकल गए। वहीं समर्थ उन्हें बस जाते हुए एकटक घूरता रहा। इधर तेजस जब वापस हाल में आए तो उस वक्त सुगंधा ब्रेकफास्ट टेबल पर लगा रही थी। सुगंधा ने जैसे ही तेजस के चेहरे के एक्सप्रेशन को देखा, वह नासमझी में बोली, तेजस क्या हुआ आपको, आप ठीक तो है? इसके जवाब में तेजस गुस्से से बोला, आखिर इस लड़के के दिमाग में क्या चलता रहता है? पहले ये कहता है कि उसे एब्रॉड पढ़ाई के लिए जाना है और अब कह रहा है कि उसे दिल्ली जाना है। मुझे इस लड़के का कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। जैसे ही सुगंधा ने ये सुना वह समझ गई कि आखिर तेजस किसके बारे में कह रहा था और तेजस क्यों परेशान था। तभी सुगंधा कुछ सोचते हुए बोली, मुझे लगता है आपको समर्थ को ना तो दिल्ली भेजना चाहिए और ना ही धनराज पैलेस, बल्कि आपको समर्थ को सीधे एब्रॉड ही भेज देना चाहिए। जैसे ही सुगंधा ने ये कहा, तेजस सुगंधा को गौर से देखने लगा और हैरानी से बोला, सुगंधा तुम भी ऐसी बात कैसे कह सकती हो? मैं भला समर्थ को क्यों खुद से दूर भेजूंगा? इसके जवाब में सुगंधा बोली, आप मुझे गलत मत समझिए, लेकिन जिस तरह की उम्र में अभी समर्थ है उस उम्र में बच्चों को बिगड़ने में देर नहीं लगती, इसलिए अगर वह एब्रॉड जाकर अपने मन से पढ़ाई करना चाहता है तो यही बेस्ट ऑप्शन है, उसे एब्रॉड भेज देना चाहिए। उसकी बात सुनते ही तेजस और भी ज़्यादा हैरान हो गया, क्योंकि कुछ वक्त पहले सुगंधा ही समर्थ को एब्रॉड भेजने से मना कर रही थी और अब सुगंधा इस तरह बदल जाएगी उसे उम्मीद नहीं थी। च थ्री हंड्रेड फिफ्टी आही को वॉमिटिंग होना। अब आगे तेजस ने जब सुगंधा की यह बात सुनी तो वह शौक हो गया। उसे समझ नहीं आया कि आखिर सुगंधा अचानक से ऐसा क्यों बोल रही थी, जबकि कुछ दिनों पहले ही सुगंधा ने उसे ही साफ साफ मना किया था वह समर्थ से बात करे कि वह उन्हें छोड़कर एब्रॉड ना जाए, लेकिन अब सुगंधा का ये कहना तेजस को सोच में डाल रहा था। तभी तेजस ने सुगंधा से धीरे से बोला, सुगंधा तुम ऐसा क्यों कह रही हो? मुझे तुम्हारी बातें समझ नहीं आ रही है। कुछ दिनों पहले तुम कह रही थी कि हमें समर्थ को ही एब्रॉड जाने से रोकना चाहिए, अब तुम कह रही हो कि हम उसे जाने दे। इसके जवाब में सुगंधा मुस्कुराते हुए बोली, तेजस आप मुझे गलत मत समझिए, लेकिन मैं शादी के वक्त से लेकर आज तक समर्थ को बहुत ही ज़्यादा नोटिस किया है और मुझे लगता है कि समर्थ को स्पेस की ज़रूरत है, क्योंकि भले ही समर्थ ने कहीं ना कहीं मुझे अपना लिया है, लेकिन वह अभी तो बच्चा ही है और उसके दिमाग पर बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों का असर पड़ रहा है। अभी अभी उसने अपनी सगी माँ को खोया है, तो मुझे लगता है उसे थोड़ा स्पेस की ज़रूरत है। अगर हम उसे थोड़ा अकेले वक्त दे तो वह ज़रूर चीज़ों को समझ पाएगा और वह वापस हमारे पास आ जाएगा।
जैसे ही सुगंधा ने ये कहा, आखिर में तेजस को एहसास हुआ कि वह शायद कुछ वक्त पहले तक सुगंधा को गलत समझने लगा था। ये समझते हुए तेजस ने अपना सर नीचे झुकाया और सुगंधा से माफ़ी मांगते हुए बोला, सुगंधा मुझे माफ़ कर दो। मुझे लगा कि शायद तुम शादी के बाद बदल गई हो, इसलिए ऐसी बात कर रही हो। जैसे ही सुगंधा ने ये सुना तो तेजस को देखते हुए धीरे से बोली, तेजस आप ऐसा कैसे सोच सकते हैं मेरे बारे में? क्या आपके अंदर मुझे लेकर कहीं भी कोई शक है? इस पर तेजस तुरंत अपना सिर ना में हिलाते हुए बोले, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि मैं तुम पर अपनी आंखें बंद करके भरोसा करता हूँ। लेकिन सुगंधा अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, अगर आप मुझ पर आंखें बंद करके भरोसा करते तो इस तरह मेरे बारे में गलत ना सोचते, जबकि मैंने तो समर्थ के अच्छे के लिए कहा था, क्योंकि उसे अभी थोड़ा स्पेस की जरूरत है। इस पर तेजस तुरंत सुगंधा के हाथ को वापस पकड़ते हुए बोला, मुझे माफ़ कर दो सुगंधा, मुझे पता है कि मैं तुम्हारे बारे में कुछ वक्त पहले गलत सोच लिया था, लेकिन मैंने कभी दिल से तुम्हारे बारे में कुछ गलत नहीं सोचा। मुझे अच्छे से पता है तुम समर्थ की बहुत केयर करती हो और तुमने ये जानबूझकर सोचा है जिससे कि समर्थ को कुछ वक्त मिल जाए और वह आखिर में जब हमारे पास वापस आए तो वह हमारे साथ कंफर्टेबल होकर रह पाए। आखिर में सुगंधा ने गहरी सांस लिया और अपना सर हिलाते हुए बोली, तेजस ये पहली गलती है आपकी जो मैं माफ़ कर रही हूँ। आइंदा से खबरदार जो आपने मेरे बारे में ऐसी गलत बातें सोची तो। ये सुनकर तेजस तुरंत मुस्कुराते हुए बोला, हाँ सुगंधा तुम फिक्र मत करो, यह मेरी पहली और आखिरी गलती है जो मैं कभी नहीं दोहराऊंगा, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा यकीन है। तुमने जब मेरा आज तक इतना साथ दिया है तो तुम कभी हमारे फैमिली के बारे में गलत नहीं सोचोगी। इस पर सुगंधा मुस्कुराए और फिर बोली, चलिए अब ब्रेकफास्ट कर लीजिए। इसके बाद फिर तेजस अपनी जगह बैठ गए। तभी कुछ ही देर में क्रियांश और समर्थ नीचे आए। सुगंधा ने उन दोनों को भी ब्रेकफास्ट सर्व किया। तभी तेजस ब्रेकफास्ट करते हुए समर्थ से बोले, समर्थ बेटा तुम्हें एब्रॉड जाना था ना? समर्थ खाते हुए रुक गया और तेजस की तरफ देखते हुए बोला, हाँ डैड, पर अपने मना कर दिया था। इसके जवाब में तेजस मुस्कुराते हुए बोला, लेकिन अब मैं इसके लिए राजी हूँ, तुम एब्रॉड जा सकते हो। जैसे ही समर्थ ने ये सुना उसके चेहरे के एक्सप्रेशन बदल गए। उसने एक नज़र सुगंधा की तरफ देखा। तभी सुगंधा भी मुस्कुराते हुए बोली, तेजस बिल्कुल ठीक कह रहे हैं समर्थ बेटा, अगर आपको अभी एब्रॉड में पढ़ाई करनी है तो आप एब्रॉड जाकर पढ़ाई कर सकते हैं। जब आपका मन भर जाए तब आप वापस हमारे पास आ सकते हैं। आपके लिए ये घर हमेशा खुले रहेंगे। इस पर समर्थ कुछ देर तक कुछ भी नहीं कहा और वह बस चुपचाप खाने को ही घूरता रहा।
वहीं तेजस उसे चुप देख सुगंधा की तरफ देखते हुए धीरे से बोले, कहीं हमने कुछ गलत तो नहीं कर दिया। इसके जवाब में सुगंध भी नासमझी में बोली, मुझे भी समझ नहीं आ रहा है, आखिर हमने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं जिससे समर्थ को बुरा लगे। समर्थ खुद ही एब्रॉड जाना चाहता था। अभी वह दोनों आपस में बात ही कर रहे थे कि इस वक्त समर्थ अपनी जगह से खड़े होते हुए बोला, मैं जल्दी अब्रॉड जाने वाला हूँ, थैंक यू डैड मुझे एब्रॉड जाने की परमिशन देने के लिए। जैसे ही तेजस और सुगंधा ने ये सुना, उन दोनों के चेहरे पर स्माइल आ गई। फिर तेजस मुस्कुराते हुए बोला, बैंक गॉड बेटा कि तुमने मुझे समझा और तुम फिक्र मत करो, एब्रॉड में रहने की सारी तैयारी मैं करवा लूंगा, क्योंकि वहां मैं तुम्हें कोई भी तकलीफ होने नहीं दे सकता। तुम तेजस धनराज के बेटे हो और धनराज खानदान के इकलौते वारिस, तुम्हें वहां कोई भी तकलीफ नहीं होगी। इस पर समर्थ कुछ सेकंड तक चुप रहा और फिर अपना सिर न में हिलाते हुए बोला, नहीं डैड, वहां मैं आम लोगों की तरह जिंदगी जीना चाहता हूँ। वहां ना तो मुझे मेरा धनराज सरनेम चाहिए और न ही आपका नाम चाहिए। मैं वहां अपने दम पर पढ़ाई करना चाहता हूँ। हाँ, स्टार्टिंग के डेज में आप मेरी हेल्प कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही मैं खुद का बिजनेस शुरू करूंगा फिर मुझे उसमें आपकी कोई हेल्प नहीं चाहिए। समर्थ की अभी से ही इस तरह की बात सुनकर तेजस हैरान हो गए और हैरानी से बोले, समर्थ बेटा, तुम सच में बहुत ज़्यादा समझदार हो, इतनी उम्र में कोई भी बच्चे इस तरह की बात नहीं करते जितना तुम अभी से चीज़ों को समझने लगे हो। इसके जवाब में समर्थ ने बस अपना सर हिला दिया। तभी क्रियांश भी अपनी जगह से उठाते हुए बोला, अगर भाई इंडिया छोड़कर जा रहे हैं तो मैं भी भाई के साथ जाऊंगा। जैसे ही समर्थ ने ये सुना वह गुस्से से क्रियांश को देखने लगा। इधर दूसरी तरफ राठौर मेंशन, आही जब सुबह सोकर उठी तब उसने अपने रूम के आसपास देखा जो उसे इस वक्त खाली महसूस हो रहा था। कुछ देर तक तो उसे समझ नहीं आया कि वह आखिर कहाँ है, लेकिन कुछ देर बाद जब वह अपने सेंस में आई तब वह अपने चेहरे को रब करते हुए खुद से बोली, काश हमारे बीच कोई लड़ाई ही नहीं होती। मैं तो सुबह से ही अर्थ और अपने दोनों बच्चों को कितना मिस करने लगी हूँ। पता नहीं अमीरा हमारा स्कूल के लिए रेडी भी हुई होगी या नहीं, और पता नहीं उन्होंने ब्रेकफास्ट भी किया होगा या नहीं। ओह गॉड, मैं क्यों सोच रही हूँ इतना उन लोगों के बारे में, पता नहीं वह दोनों और अर्थ मेरे बारे में सोच भी रहे होंगे या नहीं। आही अभी खुद से ये सब कही रही थी, तभी वहां से राज आए और आही को देखते हुए बोले, गुड मॉर्निंग बेटा, अच्छा हुआ तुम उठ गई, जाओ जाकर रेडी हो जाओ, मैंने आज तुम्हारे लिए अपने हाथों से ब्रेकफास्ट बनाया है। ये सुनकर आही सिराज की तरफ देखने लगी और फिर स्माइल करते हुए बोली, good morning daddy and thank you so much मेरे लिए ब्रेकफास्ट रेडी करने के लिए। इसके जवाब में तेजस के पास आए और उसके सर को सहलाते हुए बोला, इसमें थैंक यू कहने की कोई बात नहीं है, तुम मेरी बेटी हो और इतने वक्त बाद तुम मेरे पास आए हो, मेरा फर्ज बनता है कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा खुश रखूं। इसके जवाब में आही मुस्कुरा दी और फिर तेजस वहां से मुस्कुराते हुए चले गए। अभी आही बैठी थी कि तभी उसके फ़ोन में मैसेज आने शुरू हो गए। आही ने अपना फ़ोन निकाला और उसमें ग्रुप चैट में कई सारे मैसेज आए हुए थे।
जो उसके बारे में थे और उसे मिष्टी, साक्षी, धनुष, यहाँ तक कि साहिल भी पूछ रहा था। उनका एक ग्रुप चैट था जिसमें अर्थ को छोड़कर बाकी सारे मेंबर्स ऐड थे। आही उन सभी के मैसेज को देखकर गहरी सांस लेकर खुद से बोली, मुझे शायद ऐसे अचानक से रात को नहीं आना चाहिए था। मुझे एक बार सभी से इस बारे में बता देना चाहिए था। वहाँ सब मेरे लिए कितना परेशान हुए होंगे, लेकिन मैंने भी कुछ गलत नहीं किया। अर्थ ने मुझसे कहा कि मैं उनकी नज़रों से दूर हो जाऊं। उनकी नज़रों से दूर होने का मतलब सिर्फ यही था कि मैं उनके घर को छोड़कर चली जाऊं। अब पता नहीं वह मुझे मिस कर भी रहे होंगे या नहीं। एक बार मैं सांची से पूछती हूँ क्योंकि वह अभी बंगले में ही है। ये कहते हुए आही ने सांची के पास मैसेज कर दिया और कुछ देर बाद मैसेज का रिंगटोन उसके पास आया। आही ने तुरंत अपना फ़ोन देखा तो उस पर सांची का मैसेज आया हुआ था। अर्थ जीजू तो कुछ रिएक्शन ही नहीं दे रहे हैं, लेकिन तुम्हारी दोनों बेटियां ने रो रो कर पूरा घर सर पर उठा चुकी है। मुझे लगता है कि तुम्हें वापस आ जाना चाहिए। जैसे ही आही ने ये मैसेज पढ़ा उसके चेहरे के एक्सप्रेशन चेंज हो गए। वह गुस्से से अपना फ़ोन ऑफ करते हुए बोली, मुझे पता ही था कि अर्थ को मुझसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, मैं चाहे मारूं या जियो, उन्हें तो सिर्फ अपने ईगो और अपने गुस्से से फ़र्क पड़ता है, लेकिन इन सब के बीच अमीरा और अमारा सफ़र कर रही है। पता नहीं अर्थ को कब दिमाग आएगा, लेकिन इस बार मैं उनके पास नहीं जाऊंगी। उन्हें खुद मेरे पास आना होगा और मुझसे माफ़ी मांगनी होगी, तभी मैं वापस जाऊंगी, वरना मैं सारी ज़िंदगी यही रहूंगी। ये कहते हुए आही अभी शांत हुई थी कि उसे अचानक से अपने पेट में अजीब सा महसूस हुआ और उसे वॉमिटिंग सा फील हुआ। वह तुरंत बेड से उठी और वॉशरूम की तरफ भागी। वॉश बेसिन में झुकते ही वह जोर जोर से उल्टियाँ करने लगी। कुछ देर बाद उल्टियाँ जब उसकी पूरी हो गई, तब वह अपने चेहरे को वॉश करते हुए ध्यान से खुद को देखने लगी। उसका चेहरा उल्टियाँ करने से पूरा लाल हुआ था। आईने में खुद को देखते हुए धीरे से बोली, मुझे अचानक से वॉमिटिंग क्यों होने लगी? कल तक तो मैं ठीक थी, शायद शादी की वजह से मैंने खुद के मन पर ज़्यादा प्रेशर ले लिया और शायद काम करने की वजह से ही मैं थोड़ी वीक हो गई हूँ, इसलिए मुझे उल्टियाँ आ रही है। मुझे अपने डाइट पर पूरा ध्यान देना चाहिए क्योंकि अभी मुझे अपनी पेंटिंग स्कूल का भी इनॉग्रेशन करवाना है। ये सब सोचते हुए आही वॉशरूम से बाहर निकली और फिर उसने अपना फ़ोन उठाया तो फ़ोन पर इस वक्त किसी अननोन नंबर से कॉल आ रहा था। उस कॉल को देखकर आही को कुछ समझ नहीं आया और वह खुद से बोली, ये किसका नंबर है और कौन मुझे कॉल कर रहा है? ये सोचते हुए आही ने कुछ सेकंड तक उसे कॉल को घूरा और फिर कॉल पिक करते हुए बोली, हु इज़ दिस? उधर दूसरी तरफ धनराज पैलेस में क्रियांश ने जैसे ही कहा कि वह समर्थ के साथ विदेश जाएगा, ये सुनते ही समर्थ गुस्से से बोला, मैं तुम्हें अपने साथ लेकर कहीं नहीं जाऊंगा। तुम यहाँ मेरे साथ रहते हो वही बहुत बड़ी बात होनी चाहिए तुम्हारे लिए। इसके बाद मैं तुम्हें कहीं भी अपने साथ लेकर नहीं जाना चाहता।
ये सुनते ही क्रियांश भी गुस्से से अपनी जगह खड़े होते हुए बोला, लेकिन समर्थ भाई, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। मैं यहाँ अकेले रहकर बोर हो जाऊंगा। एक आप ही तो है जिसे लड़ाई करके मैं एंटरटेन होता हूँ, जब आप ही यहाँ नहीं रहेंगे तो मैं यहाँ अकेले क्या करूँगा। ये कहते हुए क्रियांश तेजस की तरफ देखा और बोला, अंकल आप भी मेरे अब्रॉड जाने की तैयारी कर दीजिए। मैं भाई के साथ ही जाऊंगा और जिस स्कूल में ये पढ़ेंगे मैं उनके साथ ही पढ़ाई करूंगा। उसके जाने की बात सुनकर तेजस उसे मना करते हुए बोले, नहीं क्रियांश, तुम यहाँ से कहीं नहीं जाओगे, क्योंकि अगर बड़े भाई को ये पता चला कि तुम यहाँ से एब्रॉड चले गए तो वह बहुत ज़्यादा नाराज हो जाएंगे और शायद वह तुम्हें सीधे लंदन ही बुला ले। जैसे ही क्रियांश ने ये सुना वह गुस्से से बोला, आखिर डैड की प्रॉब्लम क्या है? जब मैं उनसे मतलब नहीं रखना चाहता तो वह क्यों जबरदस्ती मेरी लाइफ में इंटरफेयर करते हैं? उसके गुस्से भरी आवाज़ सुनकर तेजस उसे शांत करते हुए बोले, क्रियांश वह तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हें इस तरह उनको लेकर नहीं कहना चाहिए। उन्होंने तुम्हें इतना बड़ा किया है, उनका पूरा हक बनता है कि वह तुम्हारा मैटर में इंटरफेयर करे और बोल भी, और मेरे ख्याल से उन्होंने तुम्हें इतनी छूट दी है कि तुम उनके बगैर इंडिया से इंडिया में हमारे पास रह रहे हो। यही तुम्हारे लिए बड़ी बात होनी चाहिए। ये सुनते ही क्रियांश गुस्से से अपना हाथ टेबल पर पटकते हुए बोला, लेकिन अंकल मुझे वह अपने अकॉर्डिंग अपनी लाइफ क्यों जीने नहीं देते? भले ही वह मुझसे दूर है लेकिन आज भी वह मुझ पर अपने काबू करने की कोशिश करते हैं। आप बात बात पर मुझे उनकी धमकी देते हैं, क्यों डरूं मैं उनसे? आखिर क्या किया उन्होंने मेरे लिए? सिर्फ पैदा करके छोड़ ही दिया। पाल पोस कर तो आप लोगों ने मुझे बड़ा किया है, इसलिए मैं सिर्फ आप दोनों की रिस्पेक्ट करूंगा। इसके अलावा और मैं किसी की भी रिस्पेक्ट नहीं करूंगा और अपने मॉम डैड की तो बिल्कुल भी नहीं। और जहां भाई जाएंगे मैं वहीं उनके साथ जाऊंगा, वरना मैं यहाँ से कहीं दूर भाग जाऊंगा, मुझे कोई ढूंढ भी नहीं पाएगा। ये कहकर वह गुस्से से वहां से चला गया। वहीं समर्थ, तेजस और सुगंधा उसकी बात बस सुनते रह गए और समर्थ उसे जाते हुए एक तक देखने लगा। इधर दूसरी तरफ डार्क हेवन में अर्थ ने अमीरा और अमारा दोनों को स्कूल के लिए रेडी किया। इस वक्त अमीरा, अमारा दोनों का चेहरा रो रो कर लाल हुआ था। अर्थ उन दोनों के चेहरे को प्यार से सहलाते हुए बोला, प्रिंसेस आप दोनों सैड मत हो, आपकी मामा जल्दी आपके पास वापस आ जाएंगी। अब आप दोनों चुपचाप स्कूल जाओ और अच्छे से पढ़ाई करो। इस पर अमारा पाउट करते हुए बोली, पर मम्मा ऐसा क्यों करती है डैडी? मम्मा हमेशा हमें छोड़ कर क्यों चली जाती हैं? तभी अमीरा ने भी धीरे से कहा, हाँ डैडी, मम्मा को हमें बता कर जाना चाहिए था, लेकिन मम्मा बिना बताए हमें छोड़ कर चली गई। हम दोनों मम्मा से बहुत नाराज हैं। ये कहते हुए वह दोनों बहनें ने अपना सर नीचे झुका लिया। वही अर्थ उन दोनों की ये बात सुनकर अपने हाथों की मुठिया बनाया और गहरी सांस लेते हुए बोला, इसमें आप दोनों की मम्मा की कोई गलती नहीं है, सारी गलती मेरी है। वह मेरी वजह से इस घर को छोड़कर गई है। जैसे ही अर्थ ने ये कहा, अमीरा अमारा सुनकर शॉक्ड हो गई और अपनी बड़ी बड़ी आंखों से टुकुर टुकुर अर्थ को गुस्से से देखने लगी।